हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। स्वागत है आपका अपने चैनल cook with ANISHA में। मैं हूं आपकी दोस्त एंड होस्ट ANISHA। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करने वाली हूं जो कि बहुत ही आसान है और जितना आसान है उतना ही टेस्टी और हेल्दी भी ये रेसिपी है। इसे आप बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकते हैं या फिर snacks के रूप में भी बना के खा सकते हैं। और सबसे अच्छी बात है कि ये घर के सामानों से ही बन के तैयार हो जाती है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें। मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जो भी वीडियो मैं डालूं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो इस रेसिपी के लिए यहाँ पे वन एंड हाफ कप मैंने ले लिया है चावल का आटा। इसमें मैंने डाल दिया है स्वादानुसार नमक और आधी चम्मच के बराबर इसमें हम डाल देंगे ऑयल। तो यहाँ पे आप कोई भी cooking ऑयल ले सकते हैं, सरसों का तेल ना लें। और अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे, जिससे कि इसमें एक अच्छा सा मोयन लग जाए। चावल के आटे में अच्छा सा मोयन लगने से जो हमारा नाश्ता है वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनके तैयार होगा। तो इस तरह से अच्छे से मोयन लगा लिया है मैंने और आप देख सकते हैं। अब इसको हमें गूंथना है, तो यहाँ पे मैं ले लूँगी गर्म पानी, क्योंकि चावल के आटे को गूंथने के लिए हमेशा गर्म पानी का ही यूज किया जाता है, नहीं तो जो चावल का आटा है वो फटने लगेगा और अच्छा सा सॉफ्ट सा नहीं बन पाता है। तो इसको मिक्स करने के लिए यहाँ पे मैं स्पून का सहायता ले रही हूँ, क्योंकि अभी पानी जो मैंने यूज किया है वो बहुत ज़्यादा गर्म है। तो थोड़ा-थोड़ा करके हम पानी डालते जाएंगे और इस तरह से मिक्स करते जाएंगे जितना हमें पानी लगे। तो एक बार में ज़्यादा पानी बिल्कुल ना डालें ताकि आटा जो है वो गीला ना हो। तो इस तरह से धीरे-धीरे करके हमें पानी डालते जाना है और इसको मिक्स करते जाना है। तो ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब हम स्पून को हटा देंगे और अपने हाथों से अच्छे से इसको मिक्स करते हुए इसका एक सॉफ्ट सा डो लगाएंगे। तो आप एकदम आराम से करिएगा, जितना बर्दाश्त हो उतना ही हाथ को, अ, यूज कीजिए। तो थो-, या फिर आप थोड़ी देर इसको छोड़ दें, फिर अच्छे से मिक्स कर लें। तो ये देखिए, लेकिन थोड़ा सा पानी हल्का गर्म होना ही चाहिए, तभी इसको इस तरह से मिक्स करना है। तो आप देख सकते हैं जो आटा है वो बहुत ही अच्छा सा लग के तैयार हुआ है। तो ऐसा ही सॉफ्ट सा डो हमें तैयार करना है और जितने अच्छे से आप आटे को गूँथेंगे उतना ही अच्छा आपका रेसिपी बनेगा, बिल्कुल भी कहीं से क्रैक नहीं आएगा। तो अब इसको ढक के हम छोड़ देंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए, जब तक ये रेस्ट करता है हम आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने चने दाल को चार पाँच घंटे के लिए फूलने के लिए छोड़ दिया था। तो ये अच्छे से फूल के तैयार हो चुका है। तो यहाँ पे मैंने वन फोर्थ कप चना दाल लिया था। तो इसको अब हम एक बार अच्छे से और वॉश कर देते हैं और जो पानी है एक्स्ट्रा उसको हम निकाल के ले आते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने सारा पानी निकाल दिया है। तो अब हम इस ग्राइंडिंग जार ले लेंगे और इसको ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे। तो जितना भी हमारे पास दाल है इसको हमें इसमें ऐड कर देना है। और अब यहाँ पे एक हरी मिर्च मैं डाल देती हूँ और आपके पास अगर अदरक हो तो आप यहाँ पे अदरक भी डाल सकते हैं। और एक से दो टेबल स्पून ही पानी डालना है अगर आपको ज़रूरत लगे तो। अगर इसी तरह से पिस जाए तो ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये देखिए अच्छे से ये पिस के फाइन सा पेस्ट तैयार हो चुका है। तो अब इसको हम निकाल लेंगे एक बोल में। तो अगर जो दाल ज़्यादा टाइम तक फूलता रहता है ना तो पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो अब इसमें हम डाल देंगे कुछ मसाले। तो यहाँ पे मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी हल्दी पाउडर, आधी चम्मच के बराबर कश्मीरी लाल मिर्च, आधी चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, इसी के साथ स्वाद अनुसार नमक। तो नमक एडजस्ट करते हुए ही डालें क्योंकि आटे में भी हमने नमक डाला है। और इस सबको हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो यहाँ पे गरम मसाला का भी यूज कर सकते हैं। तो अब देखिए ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। आप देख सकते हैं हमारा जो मिक्सचर है वो जितना इसका थिकनेस है ना ऐसा ही थिकनेस रखना है, इससे ज़्यादा ना इसको ढीला करना है और ना ही ज़्यादा टाइट करना है। तो अब हमारा आटा जो है उसको हम ले लेते हैं और एक बार और अच्छे से इसको हम मसलते हुए मिक्स कर लेंगे, क्योंकि जब इसको छोड़ते हैं ना तो ऊपर से थोड़ा सा ये क्रिस्प हो जाता, मतलब टाइट हो जाता है। तो अच्छे से इसको मसल के हमें फिर से सॉफ्ट कर लेना है और आपको हाथ से ही पता लग जाएगा कि ये आटा जब आप इसको गोले बनाएंगे ना तो क्रैक्स नहीं आएगा। इसका मतलब आटा परफेक्ट लगा है। अगर गोले बनाते समय आपको क्रैक्स आए तो थोड़ी देर और इसको आप मसल के तैयार कर लें। तो इस तरह से इसके बड़े-बड़े लोई हमें तोड़ लेने हैं। तो यहाँ पे मैंने चकला ले लिया है और इस पे हम लगा देंगे थोड़ा सा ऑयल। ऑयल लगाने से क्या होगा, जब हम आटे को बेलेंगे ना तो ये नीचे से चिपकेगा नहीं, क्योंकि चावल का आटा बहुत ज़्यादा चिपकता है। तो इस तरह से बेलन और चकले में मैंने अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लिया है। और अब एक हम आटे का बॉल लेंगे इस तरह से और इसको हमें इस तरह से अच्छे से स्मूथली गोल कर लेना है। ये देखिए, और अब इसको हम बेल लेंगे। आप इसको चॉपिंग बोर्ड पे या फिर जो स्लैब होता है उस पे भी आप बेल के तैयार कर सकते हैं। तो अब इसे हमें अच्छे से बेल लेना है। तो अगर आपसे मतलब इस तरह से अगर उठ नहीं पाए तो ये देखिए इस तरह से हम चकले को ही घुमा देंगे और अच्छे से इसको बेल लेंगे। तो इसका जो थिकनेस है वो हमें मीडियम थिकनेस रखना है, ना ही बहुत ज़्यादा पतला ना ही ज़्यादा मोटा। ये देखिए इस तरह की थिकनेस हमें इसकी रखनी होती है। तो चलिए ये तैयार हो चुका है। तो अब इसके ऊपर हम डाल देंगे जो हमने दाल का मिश्रण तैयार किया था। तो इसको हमें अच्छे से स्प्रेड कर लेना है। इसको भी ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, क्योंकि जब आप स्टीम करेंगे ना इसको तो ज़्यादा मोटा रहेगा तो फिर ये अच्छे से पकेगा नहीं। तो इस तरह से हमें इसको भी एक लेयर में ही फैलाना है, ज़्यादा मोटा लेयर नहीं करना है इस तरह से, और चारों साइड छोड़ते हुए हमें इसको फैला लेना है। तो अब यहाँ पे मैंने अच्छे से इसको फैला दिया है। अब इसको हमें इस तरह से रोल आउट कर लेना है। ये देखिए इस तरह से हम इसको रोल कर लेंगे और आराम से, बहुत ही आराम से करना है, क्योंकि चावल का आटा जो होता है ना बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है। अगर आप ज़्यादा टाइटली करेंगे तो वो फटने लगेगा। और जो दोनों साइड खुला हुआ है इसको हमें इस तरह से सिक्योर कर देना है ताकि ये कहीं से भी निकले नहीं। और अच्छी तरह से इसको हमें इस तरह से, ये देखिए हल्के हाथों से इस तरह से घुमा देना है जिससे कि ये एकदम आराम से चिपक जाए। बहुत ही आसानी से ये चिपक जाता है, इसमें हमें कोई पानी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसी तरह से हम दूसरा भी बेल के तैयार कर लेंगे। तो सेम इसी तरह हमने चकले में लगा दिया है ऑयल और अब इसको हम बेल लेंगे जो जितना मतलब मीडियम थिकनेस में इस तरह से ये देखिए। और चकले को इस तरह से घुमाते हुए बेलना है, बार बार इसको आप उठाएंगे ना तो ये टूट जाएगा, इसलिए चकले को ही जो घुमाना ज़्यादा ठीक रहता है। तो अब यहाँ पे ये बेल के मैंने तैयार कर लिया है। अब सेम इसी तरह से हम अच्छे से इस पर जो हमारा दाल का मिश्रण है इसको फैला लेना है, चारों साइड छोड़ते हुए, उसमें भी दोनों साइड जो है उसको अच्छे से छोड़ दें और इस तरह से अब इसको हमें मोल्ड के तैयार कर लेना है, रोल बना के रख लेना है। तो ये देखिए इस तरह से हमें इसको रोल कर लेना है और जो साइड से हल्का सा निकल जाए उसको आप हटा दीजिए और दोनों साइड भी अच्छी तरह से हमें इसको ये देखिए इस तरह से बंद कर देना है और एक बार अच्छे हल्के हाथों से इसको घुमा देंगे तो ये देखिए हमारा रोल जो है वो बनके बिल्कुल परफेक्टली दोनों तैयार हो चुका है। तो यहाँ पे मैंने दोनों रोल को तैयार कर लिया है। तो अब चलते हैं हम गैस की तरफ। तो यहाँ पे पानी चढ़ा लिया मैंने कढ़ाई में और जो हमारा जाली वाला प्लेट है उसको हम इस तरह से ऑयल से ग्रीस कर देंगे ताकि जब हम रोल को इसमें रखें तो वो बिल्कुल भी चिपके नहीं। आप चाहें तो यहाँ पे स्टीमर का भी यूज कर सकते हैं या फिर आटा चालने की जो छलनी होती है ना स्टील वाली, उसका भी यूज आप कर सकते हैं। तो अब इस तरह से जो दोनों रोल हमने बना के तैयार किया था उसको डाल देंगे इसी थाली में और अब इसको हमें ढक के 10 से 15 मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पे जो है पका लेना है। तो 10 मिनट के बाद मैं इसको चेक कर लेती हूँ एक बार। तो अभी मैं आपको दिखा देती हूँ टूथपिक से। जब आप इसमें टूथपिक या नाइफ़ डालें तो ये देखिए एकदम क्लीन निकला है ना, तो ऐसा निकलना चाहिए। इसका मतलब जो हमारा ये रोल है वो पक के तैयार हो चुका है। तो अब इसको मैंने निकाल लिया है, इसको अच्छे से ठंडा होने देना है। जब ये अच्छे से ठंडा हो चुका है तभी इसको कट करना है। गरम में इसको बिल्कुल भी आप कट ना करें, जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाए तब कट करें। अगर गरम में आप कट करेंगे ना तो ये टूटने लगता है। तो ये देखिए कितना सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है, आप देख सकते हैं इसके काटने से ही बहुत ही आसानी से और बहुत ही सॉफ्ट है। अगर काटते समय नाइफ़ में हल्का सा लगे तो नाइफ़ को आप पोंछ लें और इस तरह से कट कर लें। तो यहाँ पे मैं सारे रोल को कट कर लेती हूँ। तो चलिए, और ये देखिए मैंने सारे जो रोल है हमारे उसको कट करके तैयार कर लिया है। तो इसको अब हम प्लेट कर लेते हैं और आप देख सकते हैं कितना टेस्टी और हेल्दी लग रहा है ये देखने में। यकीन मानिए फ्रेंड्स, खाने में भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसको आप केचप के साथ, धनिया के चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं और इसको जो है आप हल्का सा राई या सरसों डाल के हल्का सा सौते भी करके खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं किसी नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you for watching my video. जय माता दी।